Good morning everyone. आज का टॉपिक है Days of the Week. आज हम आप लोग को Days of the Week पढ़ाएंगे। क्या पढ़ाएंगे? Days of the Week पढ़ाएंगे। तो अभी हम डे का स्पेलिंग लिखेंगे। D A Y day. Day means क्या होता है? दिन होता है। डे मीन्स क्या होता है? दिन होता है। डे मीन्स क्या होता है? दिन होता है। डे मीन्स क्या होता है? दिन होता है। अभी हम लोग डे का स्पेलिंग रिपीट करेंगे। D A Y day. Day means क्या होता है? दिन होता है। डे मीन्स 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 क्या होता है? दिन होता है। अब हम लोग वीक का स्पेलिंग पढ़ेंगे। W double E K week. Week means क्या होता है? सप्ताह होता है। वीक मीन्स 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 क्या होता है? सप्ताह होता है। अभी हम लोग वीक का स्पेलिंग रिपीट करेंगे। W double E K week. Week means क्या होता है? सप्ताह होता है। वीक मीन्स क्या होता है? सप्ताह होता है। वीक मीन्स क्या होता है? सप्ताह होता है। वीक मीन्स क्या होता है? सप्ताह होता है। तो क्वेश्चन है, how many days in a week, name them. अब हम लोग क्वेश्चन का स्पेलिंग पढ़ेंगे। H O W how M A N Y many D A Y S days I N in A W double E K week N A M E name T H E M them how many days in a week name them. हम लोग फिर से इसका स्पेलिंग रिपीट करेंगे। H O W how M A N Y many D A Y S days I N in A W double E K week N A M E name T H E M them how many days in a week name them. How how क्या है? हाउ एक क्वेश्चन वर्ड है। जब भी कोई क्वेश्चन वर्ड दिया हुआ रहता है तो हम लोग सेंटेंस के लास्ट में, क्वेश्चन के लास्ट में किस चीज का चिन्ह देते हैं? क्वेश्चन मार्क का चिन्ह देते हैं। किस चीज का चिन्ह देते हैं? क्वेश्चन मार्क का चिन्ह देते हैं। डे मीन्स क्या होता है? दिन होता है। डे मीन्स क्या होता है? दिन होता है। वीक मीन्स क्या होता है? सप्ताह होता है। वीक मीन्स क्या होता है? सप्ताह होता है। नेम मीन्स क्या होता है? नाम होता है। नेम मीन्स क्या होता है? नाम होता है। डे मीन्स क्या होता है? डे मीन्स क्या होता है? दिन होता है। डे मीन्स क्या होता है? दिन होता है। वीक मीन्स क्या होता है? सप्ताह होता है। वीक मीन्स क्या होता है? सप्ताह होता है। नेम मीन्स क्या होता है? नाम होता है। नेम मीन्स क्या होता है? नाम होता है। How many days in a week name them. यानी एक वीक में कितने डेज होते हैं और कौन कौन होते हैं, नेम देम यानी उनका नाम भी लिखना है। तो अब हम लोग आंसर पढ़ेंगे। There are seven days in a week. There are seven days in a week. अब लोग, अब हम लोग आंसर का स्पेलिंग पढ़ेंगे।
T H E R E there A R E R S E V E N seven D A Y S days I N in A W double E K week there are seven days in a week. हम लोग इसका फिर से स्पेलिंग रिपीट करेंगे। T H E R E there A R E R S E V E N seven D A Y S days I N in A W double E K week there are seven days in a week. यानी एक वीक में कितने डेज होते हैं? तो एक वीक में सेवन डेज होते हैं। एक वीक में कितने डेज होते हैं? तो एक वीक में सेवन डेज होते हैं। एक वीक में कितने डेज होते हैं? तो एक वीक में कितने डेज होते हैं? तो एक वीक में सेवन डेज होते हैं। एक वीक में कितने डेज होते हैं? तो एक वीक में सेवन डेज होते हैं। यानी एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं? तो एक सप्ताह में सात दिन होते हैं। एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं? एक सप्ताह में सात दिन होते हैं। एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं? तो एक सप्ताह में सात दिन होते हैं। यानी वह यानी वन वीक में कितने डेज होते हैं? तो वन वीक में सेवन डेज होते हैं। वन वीक में कितने डेज होते हैं? तो वन वीक में सेवन डेज होते हैं। वन वीक में कितने डेज होते हैं? तो वन वीक में सेवन डेज होते हैं। वन वीक में कितने डेज होते हैं? तो वन वीक में सेवन डेज होते हैं। वन वीक में कितने डेज होते हैं? तो वन वीक में सेवन डेज होते हैं। अब कौन कौन होते हैं हम लोग वो पढ़ेंगे। एक वीक में कितने डेज होते हैं? सेवन डेज होते हैं। तो अब हम लोग वो पढ़ेंगे कि क्या क्या होता है। तो फर्स्ट है Sunday. S U N D A Y Sunday. फिर से हम इसका स्पेलिंग रिपीट करेंगे। S U N D A Y Sunday. Second पढ़ेंगे। सेकंड क्या है? M O N D A Y Monday. M O N D A Y Monday. हम लोग फिर से इसका स्पेलिंग रिपीट करेंगे मंडे का। M O N D A Y Monday. अब हम लोग थर्ड पढ़ेंगे ट्यूसडे। थर्ड क्या है? ट्यूसडे है। T U E S D A Y Tuesday. फिर से हम लोग इसका स्पेलिंग रिपीट करेंगे। T U E S D A Y Tuesday. T U E S D A Y Tuesday. अब हम लोग फोर पढ़ेंगे वेडनेसडे। क्या पढ़ेंगे? Wednesday. W E D N E S D A Y Wednesday. W E D N E S D A Y Wednesday. हम लोग फिर से इसका स्पेलिंग रिपीट करेंगे। W E D N E S D A Y Wednesday. अब हम लोग फाइव पढ़ेंगे थर्सडे। क्या पढ़ेंगे? थर्सडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। T H U R S D A Y Thursday. फिर से हम लोग इसका स्पेलिंग पढ़ेंगे थर्सडे का। T H U R S D A Y Thursday. T H U R S D A Y Thursday. अब हम लोग सिक्स पढ़ेंगे फ्राइडे। अब हम लोग फ्राइडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। F R I D A Y Friday. F R I D A Y Friday.
तो हम लोग फिर से फ्राइडे का स्पेलिंग रिपीट करेंगे। F R I D A Y Friday. F R I D A Y Friday. अब हम लोग सेवन पढ़ेंगे सैटरडे। सैटरडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। S A T U R D A Y Saturday. फिर से हम लोग सैटरडे का स्पेलिंग रिपीट करेंगे। S A T U R D A Y Saturday. हम लोग इसे फिर से एक बार रिपीट कर लेंगे। तो फर्स्ट क्या है? फर्स्ट है संडे। तो हम लोग अभी संडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। S U N D A Y Sunday. S U N D A Y Sunday. S U N D A Y Sunday. अब हम लोग सेकेंड पढ़ेंगे मंडे। अब हम लोग मंडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। M O N D A Y Monday. M O N D A Y Monday. M O N D A Y Monday. अब हम लोग ट्यूसडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। थर्ड क्या है? ट्यूसडे। अब हम लोग ट्यूसडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। T U E S D A Y Tuesday. T U E S D A Y Tuesday. अब हम लोग वेडनेसडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। फोर क्या है? Wednesday. W E D N E S D A Y Wednesday. W E D N E S D A Y Wednesday.
अब हम लोग थर्सडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। ठीक, क्या क्या स्पेलिंग पढ़ेंगे? थर्सडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। T H U R S D A Y Thursday. T H U R S D A Y Thursday. T H U R S D A Y Thursday. अब हम लोग फ्राइडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। F R I D A Y Friday. F R I D A Y Friday. अब हम लोग सैटरडे का स्पेलिंग पढ़ेंगे। S A T U R D A Y Saturday. S A T U R D A Y Saturday. हम लोग Days of the Week पढ़ लिए, तो आप अपने इसे कॉपी पे नोट कर लीजिएगा और रिमेम्बर कर लीजिएगा। थैंक्स।